हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज का यह लेक्चर नंबर 19 है और इससे प्रीवियस वाले लेक्चर में हम लोग बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किए थे, जैसे कि लेमिस थ्योरम क्या होता है उसके बारे में डिस्कशन किए थे और उससे रिलेटेड सवाल भी हम लोग बनाए थे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग व्हाट इज़ support and ये सपोर्ट कितने प्रकार का होता है इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, यह टॉपिक आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपको semester exam point of view से, क्योंकि यह टॉपिक आपके सेमेस्टर में बहुत बार पूछा गया है। तो दोस्तों, इस टॉपिक को आप लोग अच्छे से आज समझिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज इस टॉपिक को हम लोग डील करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग को यह जानना है कि सपोर्ट क्या होता है। तो the structural component upon which the beam and load are support is called support. कहने का मतलब यह है दोस्तों कि वह संरचना, मतलब वह स्ट्रक्चर जिस पर कोई बीम या लोड को हम सपोर्ट देते हैं उसी को हम दोस्तों सपोर्ट कहते हैं। मतलब कि वैसा कोई भी स्ट्रक्चर जिस पर हम दोस्तों बीम या फिर लोड किसी को सपोर्ट करते हैं उसी को हम दोस्तों सपोर्ट कहते हैं। अब दोस्तों, ये सपोर्ट कितने प्रकार का होता है? तो बेसिकली सपोर्ट दोस्तों चार प्रकार का होता है। सिंपल सपोर्ट होता है दोस्तों, रोलर सपोर्ट होता है, हिंज सपोर्ट होता है, एक फिक्स सपोर्ट होता है। तो सबसे पहले हम लोग यह पढ़ते हैं कि सिंपल सपोर्ट क्या होता है। तो the simple support, the support at which the beam can slide is called simple support. Simple support करने का मतलब यह है दोस्तों कि वैसा सपोर्ट जिस पर बीम क्या कर सके, जो बीम है वो स्लाइड कर सके, उसी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं simple support. Basically simple support उसे कहते हैं जिस सपोर्ट पर बीम स्लाइड कर सके, उसे हम दोस्तों सिंपल सपोर्ट कहते हैं। जैसे दोस्तों देख सकते हैं ये मेरा बीम है और यहाँ से मेरा, यहाँ पर हम इसको, यहाँ पर दोस्तों हम इसे सपोर्ट दिए हुए हैं, मतलब ये सबसे हम दोस्तों इसे सपोर्ट दिए हुए हैं, ये मेरा बीम है। तो इसमें दोस्तों जो सिंपल सपोर्ट होता है उसमें बेसिकली दो रिएक्शन होता है, एक आर वी और एक आर एम। आर वी कहने का मतलब यह है दोस्तों कि रिएक्शन ऑफ वर्टिकली फोर्स, और आर एम कहने का मतलब यह है दोस्तों कि रिएक्शन ऑफ, और दोस्तों एक रिएक्शन होता है आर एम। आर एम कहने का मतलब है दोस्तों कि रिएक्शन ऑफ मोमेंट, मतलब कि मोमेंट क्या रिएक्शन है। और भी एक होता है दोस्तों जिसका आर एच कहते हैं। आर एच दोस्तों इसमें नहीं होता। आर एच कहने का मतलब यह है दोस्तों कि रिएक्शन ऑफ हॉरिजॉन्टली फोर्स। यह रिएक्शन दोस्तों आपको सिंपल सपोर्ट में नहीं होता है, तो इसे हम यहाँ पर लिख चुके हैं। लेकिन आपको सिंपल सपोर्ट में बेसिकली दो रिएक्शन होता है, एक आर वी एक आर एम। आर वी करने का मतलब रिएक्शन ऑफ वर्टिकली फोर्स और आर एम करने का मतलब है रिएक्शन ऑफ मोमेंट। देखिए दोस्तों, सिंपल सपोर्ट का जो एग्जांपल है आपको रियल लाइफ में ये ऐसा कुछ है। मान लीजिए दोस्तों, ये देखिए एक मेरा ये सपोर्ट है, ये मेरा यहाँ पर एक सपोर्ट है, यह मेरा बीम है, यहाँ पर जो भी है मेरा, यहाँ पर मेरा ब्रिज टाइप है, तो नीचे जो ब्रिज है ये बीम है। तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये मेरा सिंपल सपोर्ट का एग्जाम्पल है रियल लाइफ।
अब दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे कि रोलर सपोर्ट क्या होता है। तो the support which can roller above the surface is called roller support. कहने का मतलब यह दोस्तों कि वैसा सपोर्ट जिस पर कोई बीम रोल कर सके सके उसी को हम दोस्तों बोलते हैं रोलर सपोर्ट। बेसिकली सर दोस्तों इसमें रोल रोल कर सके, मतलब रोल करने का मतलब कि वह अपने रोल कर सके। जैसे कि दोस्तों ट्रॉली बैग, ट्रॉली बैग के जो नीचे दोस्तों जो चक्का होता है उसको हम क्या करते हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये ट्रॉली बैग है, ट्रॉली बैग के नीचे जो कोई चक्का है ये क्या होता है, यह इस बैग को घुमाता है। मतलब कि मान लीजिए हम इसको यहाँ से यहाँ पर लेके जाना चाहते हैं तो आराम से हम इसको लेके जा सकते हैं क्योंकि इसके बीच में चक्का लगा हुआ। तो जो चक्का होता है उसके कारण से यह ये मतलब अपने स्थान चेंज कर सकता है। तो इसको दोस्तों हम लोग बोलते हैं रोलर सपोर्ट। तो रोलर सपोर्ट बेसिकली ये होता है दोस्तों कि ऐसा कुछ मेरा सपोर्ट रहता है और सपोर्ट के नीचे हम लोग चक्का लगा देते हैं और यहाँ पर भी वैसा ही रहता है, ये मेरा बीम रहता है। ये होता है दोस्तों आपको रोलर सपोर्ट। रोलर सपोर्ट में क्या होता है दोस्तों, रोलर सपोर्ट में ओनली वन रिएक्शन होता है, वो भी आर भी होता है। सिर्फ आर भी करने का मतलब क्या है दोस्तों, तो रिएक्शन ऑफ वर्टिकली फोर्स। अब दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे हिंज सपोर्ट। हिंज सपोर्ट क्या होता है दोस्तों, the support the support about which the beam can rotate only is called hinge support. माने वैसा सपोर्ट जिस पर बीम जो क्या कर सके, सिर्फ और सिर्फ रोटेट कर सके, उसी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं हिंज सपोर्ट। हिंज सपोर्ट का दोस्तों आपको देखिए कि यहाँ पर दर्शाया गया फिगर में, हिंज सपोर्ट में जो होता है दोस्तों वो बेसिकली उस बीम जो सपोर्ट होता है उसके नीचे हम चक्का नहीं लगाते, वो मतलब एक तरह से वो फिक्स रहता है और यह यहाँ पर आपका ये बीम रहता है ऐसे। तो बेसिकली आप फिगर से देख कर समझ सकते हैं कि हिंज सपोर्ट क्या होता है। तो बेसिकली कोई भी पूछे आप दोस्तों हिंज सपोर्ट क्या होता है, तो वैसा सपोर्ट जिस पर बीम क्या कर सके तो सिर्फ और सिर्फ रोटेट कर सके, उसी को हम लोग दोस्तों हिंज सपोर्ट कहते हैं। तो हिंज सपोर्ट का दोस्तों में क्या होता है दोस्तों कि आपको टू रिएक्शन होता है, एक आर बी और एक आर एम। आर एम करने का मतलब है दोस्तों कि रिएक्शन ऑफ मोमेंट, और आर बी करने का मतलब क्या है दोस्तों, रिएक्शन ऑफ वर्टिकली फोर्स। अब लास्ट है दोस्तों टॉपिक बचा हुआ जो इसका हम फिक्स सपोर्ट कहते हैं। The support about which the beam can not slide और rotate is called fix support. मैंने वैसा सपोर्ट जिस पर जो बीम होता है ना तो स्लाइड कर सके ना तो रोटेट कर सके, उसी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं फिक्स सपोर्ट। फिक्स सपोर्ट देखिए कि यहाँ पे एग्जांपल ये दिया हुआ है कि मान लीजिए देखिए ये क्या है मेरा, ये मान लीजिए दीवार है, दीवार के अंदर मेरा थोड़ा सा ये देखिए यहाँ पर हम इसे इस बीम को हम फिक्स कर दिया है, मतलब कि तो ना ही यह बीम रोटेट कर सकता है ना ही यह बीम स्लाइड कर सकता है। दोस्तों इसी को हम बोलते हैं फिक्स सपोर्ट। फिक्स सपोर्ट में क्या होता है दोस्तों, एक तीन रिएक्शन होता है, आर बी, आर एच और आर एम। आर बी करने का मतलब क्या है दोस्तों, तो reaction of vertically force. R H करने का मतलब क्या है दोस्तों, तो रिएक्शन ऑफ हॉरिजॉन्टली फोर्स, और आर एम करने का मतलब क्या है दोस्तों, तो रिएक्शन ऑफ मोमेंट। यह दोस्तों आपको तीनों के तीनों रिएक्शन होता है किसमें, तो फिक्स सपोर्ट में। तो आई होप दोस्तों आपको सपोर्ट पूरी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो बस दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में यहीं तक। अगर वीडियो सीरीज आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है तो शेयर करना ना ना भूलें दोस्तों। फिर मिलेंगे दोस्तों अगले वाले वीडियो में, तब तक देखते रहिए इस वीडियो सीरीज को। धन्यवाद।